नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। तो आज हम 46 टीपीए के बारे में बात करने वाले हैं। 46 क्या कहता है? तो 46 में बताया गया है सुभिन्न हित रखने वाले व्यक्तियों द्वारा प्रतिफलार्थ अंतरण। प्रतिफल के साथ भिन्न हित रखने हित रखने वाले व्यक्ति द्वारा यदि अंतरण किया जाता है तो जहाँ की स्थावर संपत्ति, जहाँ कोई स्थावर संपत्ति उनमें सुभिन्न हित हित रखने वाले व्यक्तियों द्वारा प्रतिफलार्थ अंतरित की जाती है। कोई स्थावर संपत्ति है, उस पर भिन्न हित रखने वाले, सुभिन्न हित रखने वाले किसी व्यक्ति द्वारा संपत्ति को अंतरित किया जाता है, वहाँ कोई तत्प्रतिकूल संविदा ना हो तो। यदि कोई संविदा है तो उसके हिसाब से कार्य किया जाएगा, पर यदि वहाँ कोई संविदा नहीं है तो हो तो वे अंतर जहाँ की, वे अंतर जहाँ अंतरक, वे अंतरक जहाँ की उस संपत्ति में उसके हित बराबर मूल्य के हों। यदि कोई तत्प्रतिकूल संविदा है तो वो उस हिसाब से कार्य होगा, परंतु जहाँ कोई संविदा नहीं है तो संपत्ति में उनके हित बराबर मूल्य के होंगे। वे अंतरक जहाँ की उस संपत्ति में उनके हित बराबर मूल्य के हों, मतलब जितने भी अंतरक हैं उन सभी अंतरक का मूल्य एक मूल्य के बराबर हित रखते हैं एक संपत्ति में, वहाँ प्रतिफल में से बराबर बराबर अंश और हाँ वहाँ प्रतिफल जो प्राप्त होता है, यदि एक संपत्ति है उसे बेचा जाता है, ठीक है, यदि एक संपत्ति को बेचा जाता है तो क्या होता है, एक संपत्ति को बेचा जाता है तो सभी जैसे ए बी सी डी ने संपत्ति को खरीद बेचा है, ठीक है, तो ए बी सी डी ने बेचा है तो यदि ये बराबर बराबर हित रखते हैं, मतलब बराबर बराबर पैसा लगाया था इन लोगों ने इस ज़मीन पर, तो बराबर बराबर रखते हैं तो इन सभी को एक बराबर बराबर मात्रा में पैसा दे दिया जाएगा बेचने के बाद। और जहाँ की ऐसे हित असमान मूल्य के हैं, ये यहाँ से दूसरी बात करता है, जहाँ की ऐसे हित असामान्य मूल्य के हैं वहाँ अपने अपने हितों के मूल्य के अनुपात में अंश के अंश पाने के हकदार हैं। 46 ये बताता है कि यदि दो या दो से अधिक व्यक्ति हैं, ठीक है, उस संपत्ति पर, एक संपत्ति पर हित रखते हैं, यदि वह व्यक्ति ऐसा हित रखते हैं कि सभी का समान समान हित रखते हैं, ए बी सी डी समान हित रखते हैं, तो सभी को एक संपत्ति बेचने पर सभी को बराबर बराबर पैसा दे दिया जाएगा। परंतु यदि इस असमान हित रखते हैं, मतलब किसी का ज़्यादा हित है, किसी का इसका ज़्यादा हित है, इन दोनों का कम हित है, तो जिसका जितना हित होगा उसे उसी हिसाब से पैसा बांट दिया जाएगा। अंश पाने के हकदार, यहाँ संपत्ति बेचने पर मूल्य का बंटवारा हो जाता है उसी हिसाब से जिस हिसाब से उसका अंश पर हक होता है, ठीक है? सुल्तानपुर मौजे में इसका एक इलस्ट्रेशन है। सुल्तानपुर मौजे में का का अंश आधा और खा और गा में से एक एक चौथाई है। वे इस मौजे में आठवें अंश का लालपुर मौजे में एक चौथाई अंश से विनिमय कर लेते हैं। कोई तत्प्रतिकूल करार नहीं है, इसलिए का लालपुर मौजे में आठवें अंश का खा और गा हर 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 एक उस मौजे के सोलहवें अंश का हकदार है। यदि कोई तत्प्रति यदि कोई संविदा होती तो वो उस हिसाब से उसका पैसा बंटवारा हो जाता। यदि उन लोगों में पहले होता कि आधे आधे बांट लेंगे या कुछ भी ऐसा कर लेंगे तो उस हिसाब से होता। परंतु यदि कोई संविदा नहीं है और तो फिर जिसका जितना अंश होगा उसे उसी हिसाब से पैसा मिल जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप सपोर्ट कर सकते हैं। यदि आपको कोई कमी लगती है तो आप बता सकते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Bye bye.